हेलो दोस्तों, मैं हूं जगदीश जोशी। आज के इस video में हम लोग देखेंगे कि 8 channel relay board के हम लोग किस तरीके से connection करते हैं। हालांकि यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकली connection यहाँ पे करके नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि वो हम तब देखेंगे जब हम लोग PLC के साथ में इसके connection करेंगे। ठीक है, फिलहाल मैं आपको इसके इनपुट आउटपुट relay और यहाँ पे जो कुछ जंपर्स रहते हैं, तो इन जंपर कनेक्टर का क्या मतलब होता है उनके बारे में हम लोग डिटेल में जानने वाले हैं। अगर आप हमसे RLC designing, plc programming या फिर ऑटोकैड इलेक्ट्रिकल बिल्कुल जीरो टू एडवांस सीखना चाहते हो तो आप हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो और वहां से इन कोर्सेज को आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। कोर्सेज से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप हमारे WhatsApp नंबर पे हमें मैसेज करके जो भी आपका डाउट हो उन डाउट्स को आप लोग क्लियर कर सकते हो। तो यहाँ पे अपने पास जो ये relay board है ये 8 channel relay board है। 8 चैनल का मतलब ये होता है कि इसमें 8 relay लगी हुई है। ठीक है, 8 relay लगी हुई है, 1 2 3 4 अगर आप इसको काउंट करोगे तो 8 relay लगी हुई है। और ये relay इसमें omron की relay है। अगर आप लोग भी कभी relay board परचेस करने की सोचो तो आप लोगों को ये ध्यान में देना है कि जब हम कोई भी आप अगर online परचेस करते हो या ऑफलाइन परचेस करते हो तो यहाँ पे कुछ मैन्युफैक्चरर क्या काम करते हैं कि relay board तो आपको वो दे देंगे, लेकिन वहाँ पे relay omron की नहीं होगी या फिर किसी और कंपनी की दे देते हैं। ठीक है, या फिर कोई और लोकल कंपनी की दे देंगे। तो वहाँ पे आपको इस चीज़ का ध्यान देना है कि अगर आप लोग relay board परचेस कर रहे हो तो वहाँ पे तो वहाँ पे relay omron की है या फिर किस कंपनी की है, और दूसरा जो ये relay है इसकी रेटिंग क्या है। ठीक है, इसकी रेटिंग क्या है, ये कितने करंट को स्विचिंग कर सकता है। तो यहाँ पे मेरे पास जो ये relay है 24 वोल्ट डीसी की है और ये 250 वोल्ट एसी को हम लोग इससे स्विचिंग करवा सकते हैं, यानी कि आउटपुट टर्मिनल में हम स्विचिंग करवा सकते हैं, डीसी को भी करवा सकते हो आप लोग। और ये 12 एम्पियर यहाँ पे इस पे लिखा हुआ है। हालांकि 12 एम्पियर तक ये नहीं कर पाएगा, इसके अंदर के जो टर्मिनल्स होंगे NONC टर्मिनल्स, वो अगर आप लोग इससे मतलब 12 एम्पियर तक का करंट, क्योंकि 12 एम्पियर बहुत ज़्यादा होता है, अगर 12 एम्पियर तक का करंट अगर आप लोग इससे स्विचिंग करवाओगे तो इसके टर्मिनल्स आपस में चिपक जाएंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसके इनपुट टर्मिनल्स के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पे इसके इनपुट टर्मिनल्स जो हैं, यहाँ पे हर एक relay के लिए 2 टर्मिनल्स दिए हुए हैं और यहाँ पे एक स्टिकर लगा हुआ है। यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है कि 1 प्लस 1 माइनस। ठीक है, इस तरीके से देखो आप लोग, यहाँ पे लिखा हुआ है कि 1 plus minus plus minus plus minus. Okay, इसका मतलब ये है कि जब आप इस relay को ऑपरेट करवाने के लिए 24 वोल्ट दोगे इसको, तो इसके लिए जो 24 वोल्ट कनेक्ट करोगे तो प्लस 24 वोल्ट आप प्लस के आगे करोगे, ठीक है, इस टर्मिनल पे करोगे, और माइनस जीरो वोल्ट आप लोग यहाँ पे कनेक्ट करोगे। इसी तरीके से हर एक relay के लिए दिया हुआ है। एंड यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान देने वाली होती है कि यहाँ पे देखो relay board में आपको ना कुछ देखो यहाँ पे पिन्स निकली हुई रहती है। ठीक है, ये मेल पिन है तो ये कुछ निकली हुई रहती है और दो दो पिन आपको हर जगह मिलेंगे। तो इनका मतलब क्या होता है? एंड यहाँ पे एक जंपर भी दिया हुआ रहता है, जिससे कि हम लोग क्या काम करते हैं, इन दोनों पिन्स को आपस में कनेक्ट कर देते हैं इस जंपर्स की मदद से।
ठीक है। तो जैसे कि मैं मान के चलो यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देता हूँ, तो जैसे ही मैंने इसको कनेक्ट किया तो यहाँ पे देखो हर एक relay के लिए दो दो मेल पिन्स निकाल रखी है, एक ये है और एक यहाँ पे है। इसी तरीके से हर एक relay के लिए निकाली हुई है। अगर हम आगे की जो पिन है इनको अगर हम लोग इस जंपर कनेक्टर से कनेक्ट कर देते हैं तो इसका मतलब ये होगा कि इसके इनपुट टर्मिनल में आप लोग प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट और जीरो वोल्ट तो आप हर एक relay को ऑपरेट करने के लिए दोगे। तो आप क्या काम कर सकते हो, यहाँ पे अगर आप इस जंपर कनेक्टर से इस तरीके से इन टर्मिनल्स को आपस में कनेक्ट कर देते हो तो यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही बार जीरो वोल्ट देना होगा और प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट आपको उसके बाद हर एक relay को देना होगा। जैसे कि यहाँ पे देखो मेरे पास मल्टीमीटर है, मैं इसको सेट करता हूँ कंटिन्यूटी पे, ठीक है, इसको मैंने कंटिन्यूटी पे सेट कर दिया। अब यहाँ पे जो ये जंपर्स मैंने लगा रखे हैं जंपर कनेक्टर, तो इसका मतलब क्या होगा कि जंपर कनेक्टर से जितने भी इस टर्मिनल में माइनस वाली माइनस वाले कनेक्टर है ना, वो सारे माइनस वाले कनेक्टर आपस में कनेक्ट हो गए होंगे। तो यहाँ पे देखो जितने भी माइनस वाले कनेक्टर हैं ये सारे आपस में इस तरीके से कनेक्ट हो गए होंगे। अब अगर मुझे माइनस वाला नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ प्लस वाला चाहिए, मुझे प्लस वाले को आपस में सब में कनेक्ट करना है। मैं चाहता हूँ कि भाई मुझे सिर्फ प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट इस relay board को एक बार दूँ और वो सभी relay के साथ में ऑटोमेटिक अंदर से कनेक्ट हो जाए। तो उसके लिए हमें ये जो जंपर कनेक्टर है ये निकाल करके आगे वाली पिन में लगाना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पे लगाना पड़ेगा। और इसमें हर एक मतलब क्योंकि हर relay के आगे दिए हुए तो हर एक relay के आगे जो ये जंपर कनेक्टर्स हैं इनको निकाल करके आगे लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इस वाले पे लगा रखा है, तो इसका मतलब ये है कि जो ये माइनस वाला जो टर्मिनल है, माइनस वाले टर्मिनल को हम लोगों ने आपस में कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान देना। और दूसरा, अगर हम लोग इसके आउटपुट टर्मिनल्स की बात करें तो इसके आउटपुट टर्मिनल्स में आप लोग देखो कि अगर आप लोग, ये तो चीज़ आपको हर एक relay में मिलेगी, ठीक है, C one O one P one. तो यहाँ पे C one O one P one इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे अगर आप लोगों को नहीं पता कि कौन सा एन ओ है, कौन सा एन, एन सी है या फिर कौन सा कॉमन है, तो जो पी वाला टर्मिनल जो होता है इसका ये कॉमन होता है, ओ वाला जो टर्मिनल होता है वो एन ओ होता है और सी वाला टर्मिनल इसका एन सी होता है। अब अगर मान के चलो कि आपका अभी यहाँ पे तो हमारा स्टिकर लगा हुआ है, हम लोग स्टिकर से पता कर रहे हैं कि इसका एन ओ कौन सा है, एन सी कौन सा है। अगर आपके पास स्टिकर नहीं भी लगा हुआ है आपके relay board में तो आप लोग किस तरीके से पता करोगे, उसके लिए सिंपली आप लोग अगेन मल्टीमीटर लेके आओ, यहाँ पे इसको कंटिन्यूटी पे सेलेक्ट करो और यहाँ पे आप लोग क्या काम कर सकते हो, यहाँ पे जो आपका पी वाला जो टर्मिनल है यहाँ पे आप लोग मल्टीमीटर की एक प्रोब को लगाओ और उससे अगले वाले टर्मिनल पे आप मल्टीमीटर की दूसरी प्रोब लगाओ। तो मल्टीमीटर हमारा यहाँ पे फ़िलहाल कुछ भी नहीं बोल रहा, ठीक है। उसके बाद आप उसके अगले वाले टर्मिनल पे लगाओ जो कि सी वन वाला है, इस पर हम लोग लगा रहे हैं।
तो यहाँ पे मल्टीमीटर हमारा कंटिन्यूटी बता रहा है, ठीक है। इसी तरीके से आप इन दोनों को चेक करो, इन दोनों को चेक करो, उसके बाद इन दोनों को चेक करो, तो इसका मतलब ये है कि ये हमारा कॉमन है, ये हमारा एनसी है और ये हमारा एनओ टर्मिनल है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग relay board में चेक कर सकते हो कि आपका कौन सा एनओ है, कौन सा एनसी है और कौन सा कॉमन टर्मिनल है। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। आगे हम लोग देखेंगे कि हम लोग PLC के साथ में किस तरीके से relay board के connection करते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। फिर भी अगर आपके कोई भी डाउट हैं इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंडों में ज़रूर शेयर करें और अगर आप लोग इस चैनल पर न्यू हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी सभी न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे। ओके गाइस, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।